चलो आज बनाते हैं पंजाबी स्टाइल का चिकन, जो कि खाने में बहुत ही लाजवाब लगता है और बनाना बहुत ही सिंपल है। तो मैंने लंबे लंबे प्याज काट लिए हैं। एक पैन में मैंने सरसों का तेल गरम किया, आप कोई भी तेल ले सकते हैं। उसमें मिलाया है मैंने खड़े मसाले, हरी इलायची, ज़ीरा, दालचीनी और काली मिर्च। उसके बाद जो मैंने प्याज काटे थे वो मैंने उसमें डाल दिया। आप किसी भी शेप में काट सकते हैं, मैंने लंबे काटे हैं। प्याज के साथ मैंने उसमें हरी मिर्च भी डाला। प्याज थोड़ी सी भुन जाएगी तो उसके अंदर मिलाएंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। ये होममेड अदरक लहसुन का पेस्ट है। थोड़ा सा भुनने के बाद मैंने इसके अंदर चिकन डाला, जो कि मैंने पहले से ही वॉश करके अच्छे से रख रखा था। उसको अच्छी तरीके से हम प्याज में मिक्स कर देंगे, प्याज, ऑयल और अदरक लहसुन के पेस्ट में। थोड़ी देर के बाद हम देखेंगे कि चिकन अपना अच्छा खासा पानी रिलीज़ कर रहा है, क्योंकि जब चिकन फ्रेश होता है तो वो हीट के कांटेक्ट में आके पानी रिलीज़ करता है। थोड़ी देर के बाद जब हम देखेंगे कि चिकन का कलर वाइट हो गया है, इसके अंदर मिलाएंगे थोड़े से ड्राई मसाले, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी, थोड़ा सा गरम मसाला और कश्मीरी लाल मिर्च इसके कलर के लिए। इसको अच्छी तरीके से चिकन में हम मिक्स कर देंगे ताकि मसाले जो हैं अच्छी तरीके से चिकन के अंदर चले जाएं। उसमें मिलाएंगे थोड़ा सा नमक, I mean स्वाद अनुसार नमक, जिस भी हिसाब से आप खाते हैं नमक डाल सकते हैं। नमक को अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और पैन को ना ढक के थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे भुनने की। साइड में मैं टमाटर को ना चॉप्ड कर लूँगी। आप चाहें तो टमाटर को बारीक काट भी सकते हैं। आपको अगर टमाटर के पार्ट्स मुंह में आना पसंद आते हैं तो आप टमाटर को थोड़ा सा मोटा भी रख सकते हैं। Then एक साइड में मैंने दही निकाली और दही को अच्छी तरीके से फेंट लेंगे, क्योंकि अगर दही को फेंटे बगैर अगर हम चिकन में डालेंगे तो वो फटी फटी सी लगेगी, वो अच्छी नहीं होगी, वो मिक्स नहीं होगी प्रॉपर तरीके से। तो then उसके बाद मैंने देखा कि मसाले अच्छी तरीके से भुन गए हैं, तो जो चॉप टमाटर थे वो मैंने चिकन में मिला दिए हैं। इनको अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद दोबारा इसको पैन ढक के छोड़ देंगे ताकि अच्छे से भुन जाए। थोड़ी देर के बाद टमाटर मसालों में पूरी तरीके से मिक्स हो जाएगा और इसके अंदर मिलाएंगे दही। दही मिलाते वक्त गैस का फ्लेम एकदम लो रखें ताकि दही फटे ना। वैसे तो हमने दही फेंट रखी है, लेकिन उसके बावजूद अगर गैस का फ्लेम ज़्यादा होगा तो दही फट जाएगी। थोड़ी देर के बाद हम देखेंगे कि सारे मसाले अच्छी तरीके से भुन चुके हैं और चिकन ने भी अपना कोरमा रिलीज़ कर दिया और चिकन गल भी गया है। तो इस वक्त हमारा चिकन एकदम तैयार हो चुका है। इसमें मिलाएंगे हरा धनिया और ये खाने के लिए बिल्कुल तैयार है। और यकीन मानिए बहुत ही सिंपल तरीके से बना है, लेकिन ये बहुत ही ज़बरदस्त लगता है खाने में। ज़रूर ट्राई करिएगा।